दोस्तों पूरे पांच साल इंतजार करने के बाद दो हज़ार उन्नीस की सबसे बड़ी सुपरहिट छत्तीसगढ़ी फिल्म has jhan pagli fas jabe finally अब जाकर इसे आप यूट्यूब में फ्री में देख सकते हैं। और साथ ही इस वीडियो में जानेंगे has jhan pagli fas jabe से जुड़ी दस अननोन फैक्ट जिसे आप आज से पहले शायद ही जानते थे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि कुछ लोग इस फिल्म के यूट्यूब में अपलोड होने से काफी ज्यादा खुश हैं तो कुछ लोग काफी ज्यादा नाराज। इसका क्या कारण है यह भी हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। उससे पहले अगर आप सिर्फ यह जानना चाहते हैं कि has jhan pagli fas jabe film को आप यूट्यूब में कब और कौन से यूट्यूब चैनल में देख सकते हैं तो इसे हमने वीडियो के अंत में बताया है, तो वीडियो फॉरवर्ड करके आप आगे देख सकते हैं। और यदि आप यह सब जानना चाहते हैं कि has jhan pagli fas jabe two की शूटिंग कब से स्टार्ट होगी, यह फिल्म किस फिल्म की रीमेक थी और इस फिल्म का बजट कितना था और इस फिल्म ने अब तक कितना का कलेक्शन किया है, तो यह जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन तिवारी और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो छत्तीसगढ़ी फिल्मी जगत में। दोस्तों has jhan pagli fas jabe film चौदह जून दो हज़ार उन्नीस को छत्तीसगढ़ के थिएटर्स में रिलीज हुआ था, जिसके स्टार कास्ट में थे mannqureshi और anikritichauhan, जो कि इस फिल्म के पॉपुलैरिटी के कारण रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। लेकिन दोस्तों आपको यह बात शायद ही पता होगा कि इस फिल्म में पहले एल्सा घोष नजर आने वाली थी, लेकिन एल्सा घोष साउथ की फिल्मों की शूटिंग में व्यस्त थी, जिसके कारण सतीश जैन ने anikritichauhan को फाइनल किया था। दोस्तों क्या आपको पता है has jhan pagli fas jabe film का नाम पहले कुछ और था, लेकिन फिल्म की शूटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद डायरेक्टर सतीश जैन को वह नाम अच्छा नहीं लग रहा था, तब जाकर इस फिल्म का नाम बदला गया था। दोस्तों इस फिल्म का पहले नाम था हस झन पगली मया हो जाही। तो दोस्तों इस टाइटल के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके बताएं। दोस्तों स्टार्टिंग में फिल्म मेकर्स को डर था कि यह फिल्म थिएटर्स में चलेगी या नहीं, और यह सोचकर इस फिल्म को सिर्फ चौदह थिएटर्स में ही रिलीज किया गया था और सभी जगह यह film first day first show housefull चला था। उसके बाद सभी शो भी हाउसफुल होने लगे थे, लेकिन सिर्फ एक जगह ऐसा था जहां यह फिल्म ना के बराबर चल रही थी और यह एक विचित्र बात थी। दोस्तों वह जगह थी शक्ति, और वहां ऐसा क्यों हो रहा था किसी को भी नहीं पता, लेकिन दो दिन फिल्म ना चलने के बाद तीसरे दिन से वहां भी सभी शो हाउसफुल होने लगे थे। दोस्तों जब यह फिल्म रिलीज होने वाली थी उससे ठीक एक हफ्ता पहले छॉलीवुड इंडस्ट्री के तमाम लोगों ने एक आंदोलन किया था, जिसमें कई कलाकारों को जेल भी हो गया था। कारण यह था कि छत्तीसगढ़ी फिल्मों को पहले मल्टीप्लेक्स में लगने नहीं दिया जाता था, मल्टीप्लेक्स वाले मनमानी करके सिर्फ हिंदी फिल्मों को ही लगाते थे। पर इस आंदोलन के बाद कुछ मल्टीप्लेक्स वालों ने आश्वासन दिया था कि हम कोशिश करेंगे कि आपके सीजी मूवीज को भी हम मल्टीप्लेक्स में लगा सके। लेकिन दोस्तों जैसे ही यह फिल्म थिएटर में रिलीज हुई थी उसके ठीक एक हफ्ते बाद फिल्म के पॉपुलैरिटी को देखते हुए मल्टीप्लेक्स वालों ने मेकर्स के सामने जद्दोजहद करने लगे, रिक्वेस्ट करने लगे ताकि यह फिल्म उनके मल्टीप्लेक्स में लग सके।
और फिर यह थिएटर के साथ साथ छत्तीसगढ़ के सभी मल्टीप्लेक्स में लगने वाला पहला फिल्म बन गया था। दोस्तों has jhan pagli fas jabe film का क्रेज इतना था कि उस वक्त बॉलीवुड के गलियारों में भी सीजी फिल्मों की बात होने लगी थी। इसका कारण यह था कि उस वक्त सलमान खान की superhit film kick release हुई थी, जो कि देश भर में बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रही थी, सिर्फ छत्तीसगढ़ को छोड़कर। और जब इसका कारण पता किया गया कि किक मूवी छत्तीसगढ़ में क्यों नहीं चल रही है, तब उन्हें पता चला कि यहाँ एक cg movie has jhan pagli fas jabe release हुई है और वह फिल्म यहाँ हाउसफुल चल रही है, इसलिए किक का कलेक्शन यहाँ से नहीं हो पा रहा था। दोस्तों इस फिल्म की दीवानगी लोगों में इस कदर बढ़ गई थी कि इस फिल्म के टिकट के लिए महिलाएं दीवारें फांदते हुए भी नजर आ रही थी, लोगों को पार्किंग में भी दिक्कत हो रही थी। यहां तक कि फिल्म के गाने थिएटर में बजते थे तो दर्शक टॉकीज के अंदर ही झूमने लगते थे, डांस करने लगते थे। और यहां तक कि इस फिल्म को देखने से छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी अपने आप को नहीं रोक पाए थे और उन्होंने फिल्म देखने के बाद प्रोड्यूसर छोटे लाल साहू और डायरेक्टर सतीश जैन का सम्मान भी किया था। दोस्तों यह फिल्म उस वक्त की इतनी बड़ी हिट फिल्म थी कि इस फिल्म ने अकेले ही चौदह अवार्ड जीते थे, जो कि अब तक सबसे ज्यादा अवार्ड जीतने वाला पहला छत्तीसगढ़ी फिल्म है और इस रिकॉर्ड को आज तक कोई दूसरा छत्तीसगढ़ी फिल्म अब तक नहीं तोड़ पाया है। दोस्तों हम आपको बता दें कि डायरेक्टर सतीश जैन has jhan pagli fas jabe से पहले छह सालों तक भोजपुरी फिल्मों को ही डायरेक्ट किया करते थे और वहां भी उन्होंने कई सुपरहिट फिल्में बनाकर डूबती हुई भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को फिर से अपने पैरों पर खड़ा किया था। और छॉलीवुड इंडस्ट्री भी has jhan pagli fas jabe से पहले डूबत खाता में ही चल रही थी, लेकिन इस फिल्म के रिलीज होते ही छॉलीवुड इंडस्ट्री को एक लंबे अरसे के बाद प्रॉफिट हुआ था। दोस्तों इस फिल्म का बजट और कलेक्शन सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे, क्योंकि जितनी की यह फिल्म बनी थी उससे कई गुना ज्यादा इस फिल्म ने सिर्फ एक हफ्ते में ही कमा लिया था। दोस्तों यह फिल्म बनी थी छब्बीस लाख में और इस फिल्म ने सिर्फ दो महीनों में अठारह करोड़ की कमाई की थी। दोस्तों ये तो थी ऑफिशियल जानकारी, लेकिन यह फिल्म उस समय सौ दिनों तक थिएटर्स में हाउसफुल चली थी और कुछ दिनों बाद इसे कई जगहों के मेलों में भी रिलीज किया गया था और कोविड खत्म होने के बाद इसे एक बार फिर से थिएटर्स में भी रिलीज किया गया था। और फिर फिल्म के प्रोड्यूसर छोटे लाल साहू ने इसे फिल्म के राइट्स को मोर माटी ऐप को भी बेच दिया था। तो दोस्तों आप इसका सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं कि इस फिल्म का ओवरऑल कलेक्शन कितना होगा, क्योंकि इसके ऑफिशियल कलेक्शन को फिल्म के मेकर्स ने अभी तक हाइड रखा है। और दोस्तों अब यह फिल्म यूट्यूब से भी अच्छा खासा कमाई करने वाली है। दोस्तों यह किसी फिल्म की रीमेक नहीं थी, बल्कि इस फिल्म का रीमेक भोजपुरी में बना है, जिसके स्टार कास्ट पूरे सेम टू सेम है, सिर्फ दो लोगों को ही बदला गया है। पहला लीड एक्टर mannqureshi के जगह भोजपुरी स्टार ऋषभ कश्यप और स्वर्गीय आशीष सेंद्रे के जगह रजनीश झा जी को।
दोस्तों इस फिल्म का नाम है सौदागर। भोजपुरी के इस फिल्म को भी सतीश जैन ने ही डायरेक्ट किया है, क्योंकि उन्हें पहले ही भोजपुरी फिल्में डायरेक्ट करने का अच्छा खासा अनुभव है और इस फिल्म की कहानी को भी सतीश जैन ने ही लिखा है। और रही बात has jhan pagli fas jabe part two की, तो अभी तक इसका कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है, लेकिन इंटरव्यू में सतीश जैन ने खुद ही बताया है कि वह इस फिल्म का सीक्वल बहुत जल्द बनाएंगे और उसके एक्टर एक्ट्रेस कौन होंगे इसके बारे में उन्होंने अभी तक कोई खुलासा नहीं किया है। दोस्तों आप वैसे इसके पार्ट टू में किसे देखना चाहते हैं कमेंट करके बताएं। दोस्तों has jhan pagli fas jabe से जुड़ी दस अननोन फैक्ट तो हमने आपको बता दिया, लेकिन इस फिल्म के यूट्यूब में अपलोड होने से दर्शक नाराज क्यों हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों इस फिल्म के मेकर से लोग इसलिए भी ज्यादा नाराज हैं क्योंकि फिल्म रिलीज होते ही थिएटर से अच्छा खासा कमाई कर लिया था और सबको लगा था फिल्म ने तो कमाई कर ही लिया है तो यह फिल्म यूट्यूब में बहुत जल्द आ सकता है और हम सब फ्री में इसे देख सकते हैं। बाकायदा दर्शकों ने साल भर इंतजार भी किया कि यह फिल्म यूट्यूब में आ जाए, लेकिन फिल्म के मेकर्स का मूड फिल्म को यूट्यूब में डालने का बिल्कुल भी नहीं था। तब जाकर दर्शक इसके बारे में फिल्म के मेकर्स को, एक्टर एक्ट्रेस को फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम सभी जगहों पर कमेंट करके पूछने लगे कि यह फिल्म यूट्यूब में कब आएगी, पर इसका कोई संतोषजनक जवाब किसी ने भी नहीं दिया और यह सिलसिला लगभग तीन सालों तक यूं ही चलता रहा। लेकिन हद तो तब हो गई जब फिल्म के मेकर्स ने फिल्म को यूट्यूब में डालने के बजाय फिल्म को मोर माटी ऐप को राइट्स दे दिया गया और उस ऐप में हर बार फिल्म देखने के अलग से पैसे लग रहे थे और कुछ दर्शकों के तो स्टार्टिंग में उस ऐप में पैसे भी फंस गए थे और वह फिल्म भी नहीं देख पाए थे, जिससे उनका गुस्सा फिल्म मेकर्स के प्रति और भी बढ़ गया था। और अब पूरे पांच साल बाद इस फिल्म को यूट्यूब में डाला गया, यह देखकर दर्शक तरह तरह के कमेंट भी कर रहे हैं। इस पर आपका क्या कहना है कमेंट करके बताएं। दोस्तों हम आपको बता दें कि यह फिल्म यूट्यूब में आ गया है, यूट्यूब चैनल ए वी एम गाना में, तो फिल्म को जाकर जरूर देखें। अगर आप इस फिल्म को देखने के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर करें और छत्तीसगढ़ी फिल्मी जगत से जुड़ी नई नई जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।